दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? आशा है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ये जो आप सामान देख रहे हैं ना, ये पूरा आरओ के, एक आरओ के असेंबलिंग में टोटल इतना ही सामान लगता है। बहुत सारा फिटिंग्स है, जो भी है। देखिए रेडी आरओ ऊपर डब्बा के ऊपर रखा हुआ है। और टैंक के बारे में मैं बराबर बोलता हूँ कि अगर आरओ का काम कीजिएगा ना, भले ठीक है पानी देखने में कैसा भी लगे, लेकिन ज़्यादा खूबसूरती वाला चीज़ नहीं। यहाँ पे जो फैक्ट है, देखिए ट्रांसपेरेंट टैंक है, नीचे लगा हुआ है, एकदम ट्रांसपेरेंट टैंक। और इसके बारे में मैं बार बार लगभग हर वीडियो में चर्चा करता हूँ। देखिए मिनरल कार्टेज स्पेशल, ये सेवन इन वन का मिनरल कार्टेज मैं यूज़ करता था। तो मैं बार बार बोलता हूँ कि आरओ का काम जो है वो सही पूछिए तो अपने आप में इतना बढ़िया काम है। बहुत सारा वीडियो मैंने आरओ का पहले भी अपलोड किया है, आप ज़रा सा मेरे चैनल पे पहले जाके देखें। उसके लिए आपको करना ये होगा, प्लेलिस्ट में भी आप जा सकते हैं और प्लेलिस्ट में देखिएगा RO बिजनेस का एक एक वीडियो को जाके देखिए। ये तो मैं पुराने वीडियो को प्ले करके उसके ऊपर में मैं आपसे बात कर रहा हूँ। देखिए ट्रांसपेरेंट टैंक एकदम इसमें मैं बता रहा हूँ। और जो मैं पंप भी यूज़ करता था तो पंप की क्वालिटी इतनी अच्छी थी कि मेरे यहाँ आज तक जो आरओ में पंप मैंने लगाया था, सही पूछे तो उसको खोल के साफ़ करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ी, क्योंकि टाइम टू टाइम मैं ऑलवेज प्री फिल्टर को चेंज करते रहता हूँ। और जो मेम्ब्रेन मैं यूज़ करता था वो जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी यूएसए का यूज़ करता था। मैंने इसका दिखाया भी है वीडियो में आपको। तो कुछ चीज़ है जिसमें आपको ध्यान देना है। एक ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है उसके टैंक के ऊपर में, जहाँ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की कोशिश नहीं कीजिएगा। जो सच्चाई है लोगों के सामने रखिए कि अगर ट्रांसपेरेंट टैंक में आप काम करने जा रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे का वजह क्या है। ठीक है, एक तो वो बात आपको मेरे वीडियो से, मैंने बुक में भी इसकी चर्चा की है, वहाँ से आपको पता चलेगा। दूसरा, कभी भी मेम्ब्रेन में कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए। सस्ता मेम्ब्रेन तो 200 रुपया का भी आता है जो दिल्ली में बनता है। मेम्ब्रेन की क्वालिटी सबसे बढ़िया होनी चाहिए, वहाँ पे भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। और मिनरल कार्टेज मस्ट है। देखिए इस मेम्ब्रेन को ध्यान से देखिए, मैंने इस वीडियो में भी दिखाया है। ये देखिए मेड इन यूएसए, आपको साफ साफ दिख रहा होगा। ये देखिए, ये देखिए मेड इन यूएसए साफ साफ दिख रहा है। तो ये General Electric GE water membrane inside. तो यहाँ पे इस मेम्ब्रेन का कॉस्ट कोई कम नहीं था। उस ज़माने में ये 800 रुपये का मेम्ब्रेन आता था, पूरा लोग 200 250 का मेम्ब्रेन यूज़ करता था। मैं बोला कि नहीं, भले कमाऊंगा कम लेकिन कस्टमर के साथ गलत काम कभी नहीं करूंगा। कस्टमर को जो भी दूंगा। और ये जो पंप मैं यूज़ करता था उसका रसीद मेरे पास पड़ा हुआ है।
एक हज़ार नब्बे रुपया प्लस टैक्स का सिर्फ पंप था। तो मेरे आर ओ आर ओ का जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आता था खाली वो चार हज़ार से पैंतालीस सौ के बीच आता था। और आजकल तो जानते हैं अढ़ाई हज़ार में भी आर ओ लोग बना लेते हैं। वो काम मत कीजिएगा, क्वालिटी ऑलवेज फर्स्ट। देखिए दो तीन चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये जो मिनरल कार्टेज है ना, ये सेवन इन वन है और ट्रांसपेरेंट है। इसमें पता चलता है कि वाकई सात मिनरल इसके अंदर है। आजकल क्या होता है ना, एक छोटी सी प्लास्टिक की डिब्बी लोग लगा देते हैं, उसमें पता भी नहीं चलता है अंदर में क्या है। तो ये जो तीन चीज़ है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो यूवी लाइट में यूज़ करता था वो फिलिप्स हॉलैंड का होता था, उसमें भी मैं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता था। दोस्तों मैं बुरी तरह से लगा हुआ हूँ वाइंडिंग डेटा के बुक के ऊपर में। और मैं बार बार देखिए, कोई भी ऑथर बिजनेसमैन जनरली नहीं होता है, कोई भी ऑथर उठा लीजिए, और जनरली कोई बिजनेसमैन ऑथर भी नहीं होता है। ये दोनों चीज़ जो है वो आपको एक जगह मिल रहा है। मतलब ये ऑथर जो है संजीव वर्मा, ये व्यापारी भी है और ये एमएसए में भी है, और इसने इन सभी चीज़ों को बनाने का काम किया है। मतलब मैं कोई किताब पढ़ के कुछ नहीं लिखता हूँ, मुझे लिखने के लिए किताब पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जनरली ऑथर लोग क्या करते हैं, दस किताब लिख पढ़ते हैं और एक ग्यारहवां किताब लिख डालते हैं। लेकिन मैं जो लिखता हूँ अपने एक्सपीरियंस को शेयर करता हूँ, इसीलिए मेरा बुक एक्सक्लूसिव होता है। और मेरे बुक में सबसे बड़ी खासियत क्या है, आप किसी भी टॉपिक का कोई भी किताब उठा लीजिए, कहीं भी कोई ये ना बताएगा कि फलना सामान का फलना मैन्युफैक्चरर कौन है, और इवन कि उसका मोबाइल नंबर कोई शेयर नहीं करेगा। ये काम सिर्फ संजीव वर्मा कर सकता है, क्योंकि संजीव वर्मा को चाहत है कि वे कम से कम अधिक से अधिक लोगों को व्यापार में ले आए। और देखिए आजकल लोग गुमराह करने वाले सभी हैं, माने कोई आदमी नहीं चाहता है कि किसी का भला हो। जैसे वो केकड़ा वाली कहानी याद है ना, कि जो इंडियन केकड़े थे वो उसका ढक्कन खुला हुआ था जार का, इसलिए कि जहां कोई आगे बढ़ने की कोशिश करेगा दूसरा उसको पीछे खींच लेगा, तो इसीलिए उसमें ढक्कन लगाने की जरूरत नहीं थी। और वो जापान के केकड़े का डब्बा था, उसके ढक्कन को पूरा टाइट ही नहीं किया था, ढक्कन के ऊपर में टेप लगा के रखा था। देखिए ये फिलिप्स हॉलैंड का ट्यूब है, एकदम इसमें लिखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ फोकस करके, इसमें फिलिप्स हॉलैंड लिखा हुआ है। देखिए बारीकी से देखिएगा, मैं इसको राइट फोकस कर रहा हूँ। मेड इन पोलैंड, हाँ फिलिप्स पोलैंड का है, मेड इन पोलैंड। और आजकल लोग क्या होता है ना कि पंद्रह रुपया का एक यूवी लाइट आता है, वो लाइट होता है, यूवी यूवी नहीं होता है, वो ब्लू लाइट उसमें से खाली निकलता है। मतलब जो काम करना चाहिए ना यूवी लाइट का, वो काम जनरली नहीं करता। तभी तो दो अढ़ाई हज़ार में लोग आरओ बना के बैठ जाता है और बेचता वही है सात हज़ार आठ हज़ार। मतलब एक आरओ में लोगों को चार पाँच हज़ार की कमाई चाहिए और उसके बावजूद भी लोग टैक्स देने की कोशिश नहीं करते हैं। देखिए मैं आरओ बनाता था, मेकिंग रॉ मटेरियल का कॉस्टिंग मेरा साढ़े चार हज़ार, इसके अलावा लेबर कॉस्ट, ये कॉस्ट, टैक्स, उस लेके सही पूछे विश्वास नहीं कीजिएगा, पचपन सौ रुपया मेरे आरओ का टोटल लागत आता था। आप यकीन नहीं कीजिएगा और विश्वास नहीं कीजिएगा, मैं छः हज़ार में लोगों को दे देता था। मतलब इतना मेहनत करके मात्र पाँच सौ रुपया पीस, जहाँ पे लोग पाँच हज़ार कमा रहे हैं, वहाँ मैं पाँच सौ रुपया कमा के खुश था। नतीजा क्या है, दो आरओ मेरे घर में लगा हुआ है, एक मेरे रूम के किचन में लगा हुआ है। आज तक उसको कोई चीज़ उसका खराब नहीं हुआ, इवन कि यूवी लाइट तक बदलना ही नहीं पड़ा। और लगभग मान के चलिए 2016 में मैं लगाया था और आज वही मान के चलिए पाँचवा साल जा रहा है, उसका कोई खराबी नहीं हुआ है। लेकिन टाइम टू टाइम मैं स्पन बदलता हूँ और आज तक उसका मेम्ब्रेन भी खराब नहीं हुआ है। मतलब पाँचवा साल मेम्ब्रेन का जा रहा है। और आजकल सोचिए पाँच साल कहाँ से कोई आरओ चलेगा। लोग मेम्ब्रेन बदली करते रहते हैं, प्री फिल्टर बदली करते हैं, मेंटेनेंस के नाम पे कस्टमर को तबाह किए रहो। कस्टमर को तबाह करने से आप क्या सोचते हैं कि आपका भला हो जाएगा? दूसरे को परेशान करने वाले खुद परेशान होते हैं अल्टीमेटली, इसलिए कि उनका बिजनेस डे बाय डे जाता है, नीचे जाता है। इसीलिए कोशिश कीजिए बढ़िया चीज़ बनाइए। और मेरा बुक मैं कोशिश इतना तेज़ी से लगा हुआ हूँ कि ये जो वाइंडिंग डेटा वाला बुक है ना, मैं कोशिश कर रहा हूँ इसी मंगलवार को रिलीज कर दूँ, क्योंकि आज मैं चार लैंग्वेज उसका कंप्लीट कर दिया हूँ। और तेज़ी से मेहनत करूँगा ना तो पूरा बारह लैंग्वेज मेरा मंगलवार को कंप्लीट होकर रिलीज़ भी हो जाएगा। तो मैं उसी तैयारी में कस के लगा हुआ हूँ ताकि मंगलवार को चौथी किताब मैं वाइंडिंग डेटा का, सीलिंग फ़ैन के वाइंडिंग डेटा का आपके सामने रख दूँ। और इसके बाद मेरा नेक्स्ट किताब जो आएगा वो कूलर के उद्योग के ऊपर में आएगा। मतलब कूलर के कैबिनेट का मैन्युफैक्चरर, पंप का मैन्युफैक्चरर, मैं डायरेक्ट आपको वहाँ जोड़ूंगा और डायरेक्ट कोई मिडिल मैन नहीं। जनरली लोग करते क्या है कूलर के बारे में मैं आपको बोल देता हूँ। दिल्ली में एक जगह है कमला मार्केट, लगभग वहाँ पे ट्रेडर उपलब्ध होते हैं। बस पहाड़गंज लोग उतरा, अब पहाड़गंज से कमला मार्केट कोई खास दूर नहीं है, लोग कमला मार्केट पहुंचा, सामान वामान कूलर का खरीदा, अब बैक टू पवेलियन बस। और ट्रेडर से क्वालिटी क्या मिलेगा भगवान जाने, मार्जिन ट्रेडर का अपने जगह पे होगा, लेकिन मैं सीधा आपको जोड़ूंगा ना इस बुक से, बिल्कुल मैन्युफैक्चरर से जोड़ दूंगा, याद कीजिएगा। और ये काम सिर्फ संजीव वर्मा कर सकता है। खुल्लम खुल्ला मैं सीक्रेट्स को ओपन कर रहा हूँ एक एक बुक में। कूलर का किताब मेरा पांचवा किताब होगा। तो चलिए अब बातों को विराम करते हैं और इसके बाद कल फिर मैं आपके सामने आने की कोशिश करूंगा अपनी बातों के साथ। और आज के वॉल्यूम को, जो कि few words from Sanjeev Verma का वॉल्यूम सेवन है, इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। अपने दोस्त संजीव वर्मा को विदा कीजिए और कोशिश कीजिए, अगर आप बिजनेस में नए हैं तो मेरे बिजनेस की जो तीन किताब है ना, जादू बल्ब एलईडी इंडस्ट्री पे है, पंखा उद्योग और डोमेस्टिक आरओ, इस तीनों बुक को मंगाइए, तीनों को पढ़िए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए कि आपको कौन सा बिजनेस करना है। नहीं तो ऐसे ही आप कहीं पे जाएंगे, कहीं ऑनलाइन में फंस जाएंगे, कहीं से कोई नंबर मिल जाएगा, और ठग लोग तो आजकल धुआंधार तरीके से बैठे हुए हैं लोगों को ठगने के लिए। लेकिन मैं जो भी आप लोगों को कॉन्टैक्ट्स दूंगा वैसा कॉन्टैक्ट्स देता हूं जिससे मैं ऑलरेडी बहुत ट्रेडिंग किया हूं, काम किया हूं, मैं खुद माल बहुत लिया हूं। आप मेरे पंखा उद्योग को किताब खोल के देखिएगा, मैंने तो खुल्लम खुल्ला बिल भी छाप दिया है। चलिए कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए। बहुत लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सोचते हैं क्या Subscribe करें। अरे भाई Subscribe कीजिएगा तो आज जो चौबीस हज़ार मेरे सब्सक्राइबर हुए हैं ये उन्हीं लोगों के चलते हुए हैं जिन्होंने Subscribe किया है। और मैं आपको बिल्कुल हर एक वीडियो में कोई ना कोई काम की बात ज़रूर बोलूँगा। चार सौ से ऊपर वीडियो उपलब्ध है, आप देखिएगा, हर एक वीडियो में कुछ कुछ ना कुछ मैसेज आपको मिल जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद।